इन्जाज एप बाट पईशा कसरी पठाउने टाप टू स्लेक्ट बेनिफिसरी मा क्लिक गरनू होस तप माई जुन बेक्ति को नाम मा पईशा पठाउना चानूं छा उहांको नाम मा क्लिक गरनू होस पठाउने रकम लेखनू होस सौधी रियाल या नेपाली रूपियामा सूची बाट ट्रांसफर को उदेश चानू होस पठाउने मुद्रा रकम चानू होस नेक्स्ट मा क्लिक गरनू होस तप माई को ट्रांसफर विब्रन हेर नू होस र कन्फर्म मा स्वाइप गरनू होस यदि तपाइं फुल एक्सेस प्रयोगरी रानुभावको छा बने ट्रांसफर रकम तपाइंको इन्जाज कार्ड को बैलेंस बाट घटाईने छा रध तपाइं लाई ट्रांसफर रसीद रिफ्रेंस नंबर हिर न सकनूने छा यदि तपाइं क्विक एक्सेस प्रयोगर देऊनुँण छा बने तब तपाइं लाई तपाइंको माधा कार्ड बिब्रन हरुप भर्ना सो दिने छा माधा कार्ड नंबर 16 संख्या को अंक को हुँँछ तपाइंको कार्ड मा देखाइएको जस्ते राखनू पर छा माधा कार्ड समय अबदी मीती महिना रब बर्ष तपाइंको कार्ड मा देखाइएको रूप मा राखनू पर छा माधा कार्ड धारक को नाम तपाइंको कार्ड मा देखाइएको जस्तो राखनू पर छा सुरक्षा कोड माधा कारड़ को पचारी की संख्यात में कांख भाखको नमबर राखनु पर छा नेक्स्ट इमाड म कलिक करनु हर्णु प्लनाव् मा कलिक ग calming हर्णु तपाइई को माधा कारड बैंक तपाइई को मख़बाइल ना को एक पटक का पास्वर्ड राखनू होस, सब्मिट मा क्लिक गर्नू होस, अस्थांतरन सफलता पुर्भक संपन्ना भायो, रा तपाई अस्थांतरन रसीद, रा रिफरेंस नंबर हेना सकनूने छा.